और आइए अब आपको सीधे ले चलते हैं भारतीय जनता पार्टी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जहां संबित पात्रा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर शशि थरूर के देश विरोधी बयान पर आपत्ति जता रहे हैं।
आज आप सभी एक शॉर्ट नोटिस में यहाँ हमारे बीच आए, इसके लिए बहुत धन्यवाद। मैं आभारी हूँ आप सबका। बंधुगण, आज सुबह शशि थरूर जी का जो वर्चुअल रैली कहिए या एड्रेस कहिए, लाहौर लिटरेचर फेस्टिवल में रहा है। न्यूज़ मीडिया के माध्यम से हम सबने शशि थरूर जी ने क्या कहा लाहौर में वो सुना है, और जो सुना है वो अभी तक विश्वास भी नहीं हो रहा है कि भारत का एक सांसद, गांधी परिवार का राइट हैंड, राहुल गांधी जी के और सोनिया जी के अनन्य साथी और कांग्रेस के एक दिग्गज नेता इस प्रकार का बयान लाहौर लिटरेचर फेस्टिवल में पाकिस्तानियों को संबोधित करते हुए और एक ऐसा प्लेटफॉर्म जिसको पूरा विश्व देख रही हो, ऑब्जर्व कर रही हो, उस पर भारत के खिलाफ इस प्रकार कह सकते हैं। शशि थरूर जी के, वैसे तो मैं वर्बैटिम लेके आया हूं, उन्होंने क्या-क्या कहा है मीडिया ने भी सुनाया है, मगर जो भी शशि थरूर जी ने कहा है उन्होंने भारत का ना केवल मजाक बनाया है, भारत को एक बहुत ही खराब परिदृश्य में और बहुत ही in dim light, demeaned India, एक तरह से भारत को एक बहुत खराब दृश्य से दिखाने की कोशिश शशि थरूर जी ने की है। बंधुगण, शशि थरूर जी ने सबसे पहले कहा, और मैं अंग्रेजी में ही कहना चाहूंगा क्योंकि वो हिंदी शायद अच्छे से समझ नहीं पाएंगे, जो उन्होंने मैं इंग्लिश में कहा है वही मैं कहता हूं। पहला, government in India is not doing well and people realise that they are not doing well in terms of managing COVID, but the polls suggest the pollsters have not hit them politically as it should. ये कोविड का समय चल रहा है और भारत की सरकार कोविड के मैनेजमेंट में कहीं ना कहीं फेल हो रही है। और ये जो आप लोग पोल इत्यादि करते हैं, जो भारत की मीडिया, जो आप हमारे चतुर्थ स्तंभ आगे बैठे हुए हैं, आप लोग पोल इत्यादि करके दिखा रहे हैं कि जनता जनार्दन हिंदुस्तान में सेटिस्फाइड है, संतुष्ट है मोदी जी के काम से। शशि थरूर जी को लगता है ये झूठे पोल हैं और राजनीतिक दृष्टिकोण से जिस प्रकार मोदी जी के ऊपर आघात होना चाहिए वो आघात नहीं हो रहा है, इसलिए ऑपोजिशन को सामने आकर अटैक करना पड़ रहा है। ये कोविड को लेकर पूरा विश्व देख रहा है कि आज हिंदुस्तान ने नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में किस प्रकार से अपने आप को सुरक्षित रखा, किस प्रकार से समय से लॉकडाउन हुआ, किस प्रकार 80 करोड़ लोगों तक खाद्यान्न पहुंचाने का काम किया गया और आगे भी वो काम छठ पर्व तक चलता रहेगा, किस प्रकार से highest recovery and lowest mortality अगर कोविड को लेकर पूरे विश्व में है तो वो हिंदुस्तान में है, किस प्रकार लगभग 150 देशों को हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन पहुंचाने का काम हिंदुस्तान की सरकार ने मोदी जी के नेतृत्व में किया, उसके बावजूद इस प्रकार का स्टेटमेंट देना कि इंडियन गवर्नमेंट हैज फेल्ड, वह भी लाहौर में, आप सोचिए किस प्रकार की मनस्थिति कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी जी के अनन्य मित्र शशि थरूर जी की है। दूसरा जो बड़ा बयान इसी वर्चुअल कॉन्फ्रेंस में शशि थरूर जी ने किया है वह है, in India we have problem with our north east citizens who look different. हमारे नॉर्थ ईस्ट, उत्तर पूर्व भारतीय जो हैं वो हमसे अलग दिखते हैं, वो हमसे भिन्न दिखते हैं, इसलिए भारत में उत्तर पूर्व के लोगों के प्रति, नॉर्थ ईस्ट के लोगों के प्रति एक अलग भाव है और उनके साथ अच्छी ट्रीटमेंट नहीं होती है। यह सब विषय पाकिस्तान में चर्चा करने की आवश्यकता क्या है? आप सभी जानते हैं, कोई भी विषमता हिंदुस्तान में क्यों ना हो, there is no other country in this world as democratic and as just as India. Bharat से अधिक न्याय संवत, सभी को समान रूप से देखने वाला, सभी के लिए चिंता करने वाला और इतना लोकतांत्रिक देश मैं कहता हूं पूरे विश्व में कहीं नहीं है। उसके बावजूद आप जाके नॉर्थ ईस्ट के लोगों के ऊपर भारत में दुराचार हो रहा है, भारत की सरकार उन्हें ठीक ट्रीट नहीं कर रही है, इस विषय को आप पाकिस्तान में बता रहे हैं, धिक्कार है। और तीसरा विषय तो अपने आप ऐसा है जिसको सुनकर शर्म से सर झुक जाता है कि हिंदुस्तान का एक नेता, एक सांसद इस प्रकार का बयान भी दे सकता है। और मैं रिपीट करता हूं, the bigotry and prejudice that some of us are trying to fight against in India, against the Muslims because of the pandemic. वो बात करते हैं कि मुसलमानों के खिलाफ, और तबलीगी जमात का भी यहां जिक्र करते हैं कि तबलीगी जमात को लेकर जिस प्रकार का बिगटरी और जिस प्रकार का प्रेजुडिस, अर्थात कट्टरता और प्रेजुडिस माने पक्षपात, हिंदुस्तान की सरकार मुसलमानों के खिलाफ पक्षपात कर रही है और मुसलमानों के खिलाफ कट्टरता दिखा रही है, यह जाकर शशि थरूर पाकिस्तान में बोल रहे हैं। शशि थरूर जी, राहुल गांधी जी, सोनिया जी, प्रियंका वाड्रा जी, चारों से हम ये पूछना चाहते हैं, एक बार भी आप लोगों ने पाकिस्तान के किसी भी मंच पर यह कहा, पाकिस्तान से पूछने की हिम्मत की कि पाकिस्तान किस प्रकार से कट्टरता दिखाता है, किस प्रकार से हिंसा और अराजकता दिखाता है अपने अल्पसंख्यकों के प्रति? पाकिस्तान में रोज आप देखते हैं सिखों के साथ क्या हो रहा है। पाकिस्तान में मीडिया के माध्यम से रोज हमें मालूम पड़ता है कि वहां हिंदुओं के साथ, वहां क्रिश्चियंस के साथ, वहां बौद्धों के साथ क्या हो रहा है।
कभी किसी लड़की को अगवा कर ले जाना, उसको जबरन धर्मांतरण कराना, उसको मार गिराना, ये आम बात है पाकिस्तान में। उस पाकिस्तान में, उस लाहौर में जाकर शशि थरूर कह रहे हैं कि भारतवर्ष अपने मुसलमानों के साथ कट्टरता के साथ पेश आ रहा है और पक्षपात कर रहा है। ये किस प्रकार का स्टेटमेंट है? आखिर क्या चाहते हैं ये लोग? ये कांग्रेस पार्टी क्या चाहती है? चुनाव लड़ना चाहती है क्या पाकिस्तान से? ये वहां पर इस प्रकार की संबोधनाएं हो रही है। नॉर्थ ईस्ट के लोगों के साथ हम अच्छा व्यवहार नहीं कर रहे हैं, भारत कुछ भी मैनेज नहीं कर पा रही है। और तो और ये कह रहे हैं शशि थरूर जी उसी वर्चुअल मीटिंग में, Rahul oughts to get the credits, कि राहुल गांधी इन सब के विरोध में आवाज उठा रहे हैं और उनको पोलस्टर्स इत्यादि जो पोल सर्वे कर रहे हैं वो क्रेडिट नहीं दे रहे हैं, जनता क्रेडिट नहीं दे रही है। राहुल गांधी को क्रेडिट देना चाहिए। कौन? पाकिस्तान क्रेडिट देगा राहुल गांधी को?
आपने अभी देखा संबित पात्रा शशि थरूर लाहौर में हुए आयोजित लिटरेचर फेस्टिवल को दिल्ली से ही संबोधित कर रहे थे और उन्होंने अपनी बातों में जिन बातों का जिक्र किया उसे लेकर अपनी पूरी नाराजगी प्रस्तुत कर रहे हैं संबित पात्रा। उनका कहना है कि जिस तरह से हिंदुस्तान की छवि को बड़ा धक्का पहुंचाया है शशि थरूर ने, इस बारे में विचार होना चाहिए और कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं को इसका जवाब भी देना चाहिए। हम यहां पर एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, तुरंत वापस आते हैं।